हेलो गाइस, स्वागत है आपका Prabhakar MBBS में। आज का जो टॉपिक है वो है पार्ट टू glaucoma. Glaucoma का पार्ट टू है। अभी तक अपन डिस्कस किए glaucoma क्या होता है, किस नर्व के डैमेज होने से क्या होता है, कितना इंट्राओकुलर प्रेशर बढ़ने से क्या होता है, ये सब अपन डिस्कस किए। अब जो अपन बात करेंगे वह जो ड्रग्स का क्लासिफिकेशन, पहला तो अपन बात करें prostaglandin F two alpha agonist अपन बात कर चुके हैं। अगर अब, अब बात करेंगे बीटा ब्लॉकर, क्या बात, बात करेंगे बीटा ब्लॉकर। बीटा ब्लॉकर में याद रखना मोड ऑफ एक्शन जो होता है बीटा ब्लॉकर का, ये क्या करता है, बीटा ब्लॉकर रिसेप्टर ये ब्लॉक कर देता है बीटा टू रिसेप्टर को। क्या करता है, ये बीटा टू रिसेप्टर को ब्लॉक कर देगा। अगर बीटा टू रिसेप्टर ब्लॉक हो रहा है ना, इसका क्या करेगा तो एक्वस सिक्रीशन को डिक्रीज कर देगा। याद रखना किससे कर देगा, ये जो एपिथेलियम, सिलियरी एपिथेलियम है ना, इस सिलियरी एपिथेलियम से जो एक्वस का सिक्रीशन है उसे कम कर देगा। इसमें जो अपन ड्रग्स यूज़ करते हैं, topical eye drops drugs use करते हैं। ये टॉपिकल आई ड्रग्स, इसका दो मैकेनिज्म होता है, दो एक्शंस होता है। एक तो आपका नॉन सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर होगा, एक आपका कार्डियो सेलेक्टिव होगा। अगर हम बात करें नॉन सेलेक्टिव का, नॉन सेलेक्टिव है इसका मतलब यह बीटा वन और बीटा टू दोनों के लिए सेम वर्क करेगा। इसका मतलब दोनों के लिए सेम वर्क करेगा। एक चीज़ याद रखना, ये नॉन सेलेक्टिव है, इसका मतलब बीटा वन और बीटा टू दोनों पे बराबर वर्क करेगा, सेम वर्क करेगा। और दूसरा इंपॉर्टेंट, यह मोर इफेक्टिव होता है। कितना होता है, मोर इफेक्टिव होता है। लेकिन इसका साइड इफेक्ट यह है कि यह अस्थमा को प्रोवोक करता है। क्या करेगा, अगर सपोज दैट आपको glaucoma था ही, तो आप क्या फ्री में अस्थमा लेना पसंद करोगे क्या? नहीं। सबसे ज़्यादा जो साइड इफेक्ट है यह अस्थमा को प्रोवोक करता है। तो याद रखना, इसमें जो नॉन सेलेक्टिव का ड्रग्स का बात करेंगे कौन कौन होता है, एक टी एल सी एम होता है। क्या टी एल सी एम होता है? टेबल लैम्प चेयर मेरा, टेबल लैम्प चेयर मेरा। टी बोले तो टीमोलॉल, याद रखना इसमें लॉल वाला जितने भी हैं सब लॉल वाला आएगा। एक टी बोले तो टीमोलॉल, और लैंप मतलब टेबल बोले तो टीमोलॉल, टेबल पे लैंप रखा हुआ है। एल बोले तो लीवोब्यूनोलॉल, क्या देखा लीवोब्यूनोलॉल, याद रखना लीवोब्यूनोलॉल। और याद रखना चेयर, चेयर बोले तो कार्टियोलॉल, क्या कार्टियोलॉल, कार्टियोलॉल। और मेरा बोले तो मेटीप्रेनोलॉल, क्या मेटीप्रेनोलॉल। ये आपका किस में आ जाएगा, नॉन सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर में आ जाएगा। अगर अप-, अपन बात करें कार्डियो सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर में, तो यह जो कार्डियो सेलेक्टिव है ना, यह ज़्यादा इफेक्ट क्या करता है, किसको ब्लॉक करता है, बीटा वन ब्लॉकर को, बीटा वन रिसेप्टर को ब्लॉक करता है बीटा टू के रेस्पेक्ट में। तो इसका मतलब जो बीटा वन को कर रहा है बीटा टू को नहीं कर रहा, बीटा टू को करता है, तो यह भी अस्थमा का प्रोवोक होता है, यह भी फ्री में आपको अस्थमा देता है। लेकिन यह बीटा वन को कर रहा है, इसका मतलब यह अस्थमा में सेफ होता है, सेफ इन अस्थमा। इसका मतलब इसमें जो ड्रग्स अपन यूज करेंगे बेटेक्सोलॉल। क्या? बेटेक्सोलॉल। ये जो बेटेक्सोलॉल है, देखो इसमें भी लॉल है, इधर भी लॉल है। लॉल जब भी देखिए तो वो बीटा ब्लॉकर ठोक के आना है। बीटा ब्लॉकर मतलब बेटेक्सोलॉल। बेटेक्सोलॉल का एक मॉडिफाइड फॉर्म होता है, उसे बोलते हैं लीवो, याद रखना लीवो बेटेक्सोलॉल। मतलब लीवो बेटेक्सोलॉल क्या है, ये बेटेक्सोलॉल आपका मॉडिफाइड फॉर्म है बीटेक्सोलॉल का, बिटेक्सोलोल का। ये जो बिटेक्सोलोल है ना, इसका एडिशनल ये एक प्रॉफिट क्या है, प्रॉफिट बोल सकते हैं, एडवांटेज बोल सकते हैं, ये रेटिना प्रोटेक्टिव होता है, रेटिना को प्रोटेक्ट करता है, रेटिनो प्रोटेक्टिव होता है। और ये सबसे ज़्यादा इसीलिए इसे अपन क्या करेंगे, प्रीफर करेंगे। क्यों? क्योंकि यह एक तो सबसे बड़ी बात सेफ होता है अस्थमा में, सेफ होता है, सेफ इन अस्थमा, और दूसरा ये रेटिनो प्रोटेक्टिव होता है। सपोज देख सकते हैं ये सब। अपन बात करें कि नेक्स्ट में एक नोट लगा के देखो, अगर longest acting topical beta blocker का बात करेंगे तो लीवोब्यूनेलॉल होगा, लीवोब्यूनल होगा। लेकिन क्वेश्चन क्या होता है, second longest topical beta blocker कौन सा है, ये बीटा बेटेक्सोलोल है। क्या? बेटेक्सोलोल है। याद रखना longest acting topical beta blocker क्या क्या है, लीवोब्यूनोलोल, जो लॉन्गेस्ट होता है, जो फर्स्ट होता है। लेकिन सेकेंड लॉन्गेस्ट पूछे तो बेटेक्सोलोल ठोक के आना। अगर हम बात करें side effect of topical beta blocker, beta blocker का साइड इफेक्ट क्या होता है, तो डायरेक्ट अल्फाबेट बोलो ए बी सी डी, ये आपका साइड इफेक्ट है। ए बोले तो allergic blepharoconjunctivitis, allergic allergic blepharoconjunctivitis, blepharo देखिए इसका मतलब क्या हो गया आपका, क्या ब्लीफेराइटिस, ब्लीफेराइटिस इसका मतलब क्या हो गया, इन्फ्लामेशन, क्या inflammation of eyelid, eyelid margin बोल सकते हैं। जो आईलिड का मार्जिन है वहां पे जो इन्फ्लामेशन होता है उसे बोलते हैं ब्लीफेरोफेराइटिस, ब्लीफेराइटिस बोलते हैं, ब्लीफेराइटिस। और कंजक्टिवाइटिस का मतलब हो गया कंजक्टिवा में इन्फ्लामेशन, मतलब जो कंजक्टिवा का सराउंडिंग है उस सराउंडिंग के चारों सराउंडिंग के में अगर इन्फ्लामेशन हो गया तो उसे बोलेंगे क्या, कंजक्टिवाइटिस, मतलब ब्लीफेरो कंजक्टिवाइटिस हो गया। पहला एलर्जिक, एलर्जिक ब्लीफेरो कंजक्टिवाइटिस हो गया, और दूसरा ब्लीफेरोस्पाज्म। ब्लीफेरोस्पाज्म का क्या होता है, जो आईलिड का मसल्स है ना उसमें एबनॉर्मल कॉन्ट्रैक्शन होता है। क्या होता है, एबनॉर्मल कॉन्ट्रैक्शन जो होता है आईलिड के मसल्स में, उसे क्या बोलते हैं, ब्लीफेरोस्पाज्म बोलेंगे। और सी, सी बोले तो कॉर्नियल हाइपोस्थियासिस, याद रखना कॉर्नियल हाइपोस्थियासिस। कॉर्नियल हाइपोस्थियासिस का मतलब होता है जो कॉर्निया है, कॉर्निया का सेंसिटिविटी कम हो जाता है, मतलब reduction in sensitivity of cornea अपन बोल सकते हैं। और डी, डी का मतलब आंख सूखा हो जाता है, मतलब ड्राई आई हो जाता है।
अगर अपन बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक पर, that is called mitotics. Mitotics क्या होता है, या माइटोटिक्स क्या करता है, जो स्पिंक्टर है ना, स्पिंक्टर प्यूपिले जो मसल्स होता है आइरिस का, उसे क्या करता है, कॉन्ट्रैक्ट करेगा। इसका मतलब जब स्पिंक्टर प्यूपिली मसल्स जो होता है आइरिस का कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो यह क्या करेगा, जो इरिडोकॉर्नियल एंगल है उसे ओपन कर देगा, और जब यह ओपन होगा तो ट्रेबिकुलर आउटफ्लो को बढ़ा देगा। तो यह इस माइटोटिक एजेंट का यही सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट बेनिफिट है। क्या करता है यह, जो स्पिंक्टर प्यूपिलरी मसल से आइरिस का उसे कॉन्ट्रैक्ट कराएगा, और दूसरा जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट किया जो रेडियल कॉर्नियल एंगल है उसका ओपन होगा, और फिर जो ट्रेबिकुलर आउटफ्लो है यह इंक्रीज हो जाएगा। इसमें जो अपन ड्रग्स यूज करेंगे, क्या क्या यूज करेंगे, एक हो जाएगा पाइलोकार्पिन, एक हो जाएगा फिजोस्टिग्मिन, क्या फिजोस्टिग्मिन, एक हो जाएगा इकोथायोफेट। याद रखना जो पाइलोकार्पिन है यह क्या करता है, एम टू रिसेप्टर एगोनिस्ट होगा। यह तुमको अवेलेबल होगा किससे, पॉइंट टू से पॉइंट फाइव से पॉइंट टू परसेंट आई ड्रॉप के फॉर्म में। किसमें, पॉइंट टू से पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव से पॉइंट टू, पॉइंट फाइव से टू परसेंट आई ड्रॉप के फॉर्म में देखने को मिलेगा। किसका एगोनिस्ट है ये, एम थ्री रिसेप्टर एगोनिस्ट होता है। और दूसरा जो फिजोएस्टिग्मिन, क्या फिजोएस्टिग्मिन है, ये फिजोएस्टिग्मिन क्या करता है, जो एसिटाइल कोलिन है इसके लेवल को इंक्रीज कर देगा, और यह क्या होता है, कार्बामेट होता है। क्या होता है, यह कार्बामेट होता है। जो इकोथायोफेट है ना, इकोथायोफेट क्या करता है, यह भी एसिटाइल कोलिन के डिग्रेडेशन को इनहिबिट करेगा। इसका मतलब यह भी इनडायरेक्टली क्या कर रहा है, एसिटाइल कोलिन को बढ़ा रहा है। इसका मतलब यह भी एसिटाइल कोलिन को इंक्रीज कर रहा है, और यह सबसे इंपॉर्टेंट ये क्या होता है, ऑर्गेनोफॉस्फेट होता है। क्या होता है, ऑर्गेनोफॉस्फेट होता है। अगर हम बात करें साइड इफेक्ट का, चार सी, चार सी लिख दो, या आपका साइड इफेक्ट हो गया। चार सी, एक होता है सी का मतलब कंस्ट्रिक्ट कर देगा प्यूपिल को। अगर प्यूपिल कॉन्स्ट्रिक्ट हो गया इसका मतलब है विजुअल एक्विटी कम होगा, याद रखना प्यूपिल कॉन्स्ट्रिक्ट इसका मतलब विजुअल एक्विटी कम। एक हो जाएगा एपीफोरा, क्राइंग, लगेगा कि कोई रो रहा है, मतलब एपीफोरा। एपीफोरा में क्या होता है कि आपकी आँख जो है वाटरी पूरा भरा हुआ रहता है आँख में, ऐसा लगता है क्योंकि, क्योंकि जो लेक्राइमल ग्लैंड है वो ज़्यादा स्टिमुलेट हो जाता है, जिसके कारण लेक्राइमेशन ज़्यादा होगा, तो ऐसा लगेगा कि आप कंटिन्यू रोते जा रहे हो। इसका मतलब इसमें कोई इमोशन नहीं होता है, कोई इमोशनली कोई नहीं रोता है कि इसमें क्या होता है कि आपका इसे एपीफोरा बोलते हैं, क्यों? क्योंकि लेक्राइमल ग्लैंड का एक्टिवेशन ज़्यादा होता है, स्टिमुलेशन तो जितना ज़्यादा होगा जिसके कारण लेक्राइमेशन ज़्यादा होगा तो आंख से आंसू गिरते रहेगा, याद रखना ये इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। अगर हम बात करें इसका कैटरेक्ट, कैटरेक्ट होता है स्पेशली जो यह होता है इकोथायोफेट, इकोथायोफेट जो ऑर्गेनोफॉस्फेट है इकोथायोफेट, इसके कारण क्या होता है कैटरेक्ट भी तुम्हें देखने को मिल सकता है। एक होता है ciliary muscles spasm. Ciliary muscles spasm में क्या होता है, बहुत ज़्यादा पेनफुल होता है, स्पेशली जो आईब्रो रीजन है ना, आईब्रो रीजन के पास काफ़ी पेनफुल होगा यहाँ पे, उसे बोलते हैं सिलियरी मसल्स स्पाज्म। और जिसके कारण क्या हो जाएगा, आपको हेडेक भी हो जाएगा कभी कभी।
और नेक्स्ट का बात करेंगे आपका रेटिनल डिटैचमेंट, रेटिनल डिटैचमेंट होता है। और नेक्स्ट टॉपिक पर अपन बात करेंगे क्या हो जाएगा, वो अल्फा है आपका अल्फा एगोनिस्ट। क्या होता है? अल्फा एगोनिस्ट। एक चीज़ याद रखना, अल्फा एगोनिस्ट जो होता है सारा एक्शन करता है, सारा काम करेगा, सारा काम। अभी तक हम क्या बात करें, glaucoma, glaucoma में क्या होता है, इंट्राओकुलर प्रेशर बढ़ जाता है, इंट्राओकुलर प्रेशर बढ़ जाता है। मेरा मुद्दा क्या है, इंट्राओकुलर प्रेशर को कम करेंगे। कैसे कम करेंगे, या तो इन एक्वस ह्यूमर के प्रोडक्शन को कम कर देंगे या उसके ड्रेनेज को बढ़ा देंगे। मतलब दो ही फैक्टर के थ्रू, या तो प्रोडक्शन को कम करेंगे या ड्रेनेज को बढ़ा देंगे। इसका मतलब यह सारा वर्क करेगा, इसका मतलब यह प्रोडक्शन को भी कम करेगा और दूसरा यह ड्रेनेज को भी बढ़ा देगा। ड्रेनेज बोले तो यूवियो स्क्लेरल आउटफ्लो को बढ़ा देता है। इसमें जो अपन यूज करेंगे डीपी वेप्रिन, डीपी वेप्रिन ड्रग्स होता है। ये डीपी वेप्रिन ड्रग्स जो होता है यह आपका अल्फा वन अल्फा टू दोनों पे वर्क करेगा। इसका मतलब यह नॉन सेलेक्टिव है। इसका मतलब यह क्या होता है, क्यों? क्योंकि दोनों पर वर्क क्यों करता है, क्योंकि यह स्टार्टिंग में इनएक्टिव फॉर्म होता है, मतलब प्रो ड्रग्स के फॉर्म में होता है। जैसे ही आई पे आपने यूज किया यह कॉर्निया के अंदर जाएगा और यह एक्टिवेट हो जाएगा, और इस एक्टिवेटेड फॉर्म को बोलेंगे एपिनेफ्रिन। क्या बोलेंगे? एपिनेफ्रिन। इसका अगर साइड इफेक्ट का बात करेंगे, आंख डिसकलर हो जाएगा, ब्लैक आई हो जाएगा और यह रेड आई लाल हो जाएगा आपका आंख। क्यों? क्योंकि कंजक्टिवल हाइपरईमिया हो जाएगा। ये कंजक्टिवल हाइपरईमिया क्यों होगा भाई? क्योंकि जो कंजक्टिवा में जो ब्लड वेसल्स है उस ब्लड वेसल्स का डायलेशन हो जाएगा। तो इसके कारण क्या हो जाएगा, आंख तुम्हें लाल लाल देखने को दिखेगा। क्यों? क्योंकि कंजक्टिवल हाइपरईमिया। और क्यों कंजक्टिवल हाइपरईमिया? क्योंकि कंजक्टिवा में जो है ब्लड वेसल्स है उसका वेसोडायलेशन हो जाता है। एक चीज़ याद रखना, इस ड्रग्स को जो डीपी वेपरिन है इसे अपन अवॉइड करते हैं हाइपरटेंशन में, अगर कोई कोई किसी को ज़्यादा बीपी वगैरह वहाँ पे अवॉइड करते हैं, या हार्ट के डिजीज़ में अपन इसे अवॉइड करते हैं। अब आता है कि जो alpha two agonist, alpha two agonist में दो ड्रग्स याद रखना, एक हो जाएगा एप्राक्लोनिडीन, क्या? एक एप्राक्लोनिडीन, एक हो जाएगा ब्रीमोनिडीन। क्या? एप्राक्लोनिडीन, एक हो जाएगा ब्रीमोनिडीन, एप्राक्लोनिडीन, ब्रीमोनिडीन, ए बी, ए बी याद रखना। अल्फा ए से स्टार्ट हो रहा, मतलब एप्राक्लोनिडीन और ब्रीमोनिडीन, ब्रीमोनिडीन। जो एप्राक्लोनिडीन है यह आपका शॉर्ट एक्टिंग होता है, जबकि ब्रीमोनिडीन जो है ये लॉन्ग एक्टिंग होता है। अगर ये क्या करता है एप्राक्लोनिडीन, यह इंट्राऑकुलर प्रेशर को अचानक बढ़ा देता है, सॉरी बढ़ाता नहीं, यह जब इंट्राऑकुलर प्रेशर अचानक बढ़ जाएगा तब दिया जाता है किसको, एप्राक्लोनिडीन, यह शॉर्ट एक्टिंग होता है।
ड्यूरेशन शॉर्ट एक्टिंग कब? जब इंट्राऑक्यूलर प्रेशर को सडन इंक्रीज कर दे। इसका मतलब इसमें इंट्राऑक्यूलर स्पाइक तुम्हें देखने को मिलेगा, स्पाइक देखने को मिलेगा। ये जो होता है ब्रिमोनिडीन, ये ब्रिमोनिडीन, ये ब्रिमोनिडीन क्या होता है? सेफेस्ट ड्रग होता है प्रेगनेंसी में, याद रखना सेफेस्ट ड्रग। दूसरा ये एक लॉन्ग एक्टिंग होता है, याद रखना लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट के लिए अपन glaucoma में यूज करते हैं ब्रिमोनिडीन, याद रखना क्या ब्रिमोनिडीन यूज करते हैं। अगर अपन इसका साइड इफेक्ट का बात करेंगे तो एक तो साइड इफेक्ट हो गया आपका क्या, एलर्जिक, एलर्जिक ब्लीफेरोकंजक्टिवाइटिस, वही अपन जो पहले बात किए थे ब्लीफेरोकंजक्टिवाइटिस में जो इन्फ्लामेशन होता है, इसमें क्या होता है कि ये जो एलर्जिक ब्लीफेरो, ब्लीफेरोकंजक्टिवाइटिस है, ये इसमें सबसे ज़्यादा जो साइड इफेक्ट होता है एप्राक्लोनिडीन के कारण होता है, ए से ज़्यादा होता है ब्लीफेरोकंजक्टिवाइटिस, मतलब ब्रिमोनिडीन से कम होता है। क्यों? क्योंकि यह मोर रिस्क है एप्राक्लोनिडीन और यह आपका ब्रिमोनिडीन यह लेस रिस्क होता है इसमें। अगर लीड रिट्रैक्शन का बात करेंगे तो लीड रिट्रैक्शन भी आपका एप्राक्लोनिडीन में सबसे ज़्यादा होगा ब्रिमोनिडीन के रिस्पेक्ट में। अगर अपन बात करें क्या, अपन बात करें रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, इससे क्या होता है, एक रेस्पिरेटरी डिप्रेशन भी होता है और कभी-कभी सीडेशन भी होता है। ये जो रेस्पिरेटरी डिप्रेशन और सीडेशन होता है ये भी आपको, लेकिन यह आपको एप्राक्लोनिडीन नहीं ब्रिमोनिडीन, ब्रिमोनिडीन के कारण ज़्यादा, ये मैक्सिमम रिस्क किसके कारण होता है, ब्रिमोनिडीन के कारण होगा, किसके रेस्पेक्ट में, एप्राक्लोनिडीन के रेस्पेक्ट में। और एक चीज़ याद रखना, अगर कोई दो साल का, दो साल से कम बच्चा है तो उसमें अपन ये ड्रग्स नहीं देते हैं। क्यों? अगर देंगे तो उसमें क्या हो जाएगा, उस बच्चा में एपनिया तुम्हें देखने को मिलेगा। नेक्स्ट टॉपिक है, नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर। क्या है? कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर। इसमें जो मोड ऑफ एक्शन है ये भी क्या करेगा, अरे यार अपन को करना क्या, glaucoma को ठीक करना है ना, तो ये ड्रग्स क्या करेगा, ये भी क्या करेगा, एक्वस जो सिक्रीशन है उसे डिक्रीज कर देगा। एक्वस सिक्रीशन किससे होता था, सिलियरी एपिथेलियम से, उसके सिक्रीशन को डिक्रीज कर देगा। तो इसमें जो अपन यूज करते हैं एक जोलामाइड, याद रखना जोलामाइड, जोलामाइड यूज करते हैं, जोलामाइड यूज करते हैं। या जोलामाइड क्या होता है, जो सल्फो, सल्फोनामाइड का डेरिवेटिव होता है। किसका डेरिवेटिव है ये जोलामाइड? सल्फोनामाइड का डेरिवेटिव है। यह जो वर्क करता है ना, ये दो मैकेनिज्म के थ्रू, एक अपन याद रखना रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन में बात किए थे सिस्टमिक, और दूसरा याद के बात किए थे topical eye drop. Topical eye drop याद रखना, आपको अगर नहीं आता हो तो मेरा आप route of drug administration video पहले देखो, फिर अपन यहाँ पे आना।
सिस्टमिक और एक होता है टॉपिकल आई ड्रॉप। याद रखना अपन बात कर चुके थे फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म सब के बारे में, किसमें फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म होगा, क्या डिसएडवांटेज है, क्या एडवांटेज है, अपन इसको डिस्कस कर चुके हैं किसमें, रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन में। अगर अपन बात करें इसमें सिस्टमिक और इसमें टॉपिकल्स आई ड्रॉप में, तो सिस्टमिक आई ड्रॉप का जो ड्रग्स है एक होता है एसेटाजोलामाइड। क्या? एसेटाजोलामाइड। या एसेटाजोलामाइड को अपन आईवी इंट्रावेनसली भी लेते हैं और ओरल थ्रू भी लेते हैं। एक होता है आपका मिथाजोलामाइड। क्या हो जाएगा? मिथाजोलामाइड। मिथाजोलामाइड को अपन ओरल के थ्रू लेंगे। याद रखना मिथाजोलामाइड या एसिटाजोलामाइड ये क्या होता है, सिस्टमिक में आएगा। और याद रखना ये जो एसिटाजोलामाइड है इसे आईवी ले रहे हैं। अरे भाई आईवी लेने का क्या जरूरत है? हाँ, अगर आपको सडन, अगर सडन बोले तो अगर एक्यूट कंजेस्टिव GLAUCOMA है तो वहां पे अपन जो एसिटाजोलामाइड है इंट्रावेनसली लेंगे, इंट्रावेनसली लेंगे और उसके साथ एक लेंगे आईवी इंट्रावेनसली मैनिटॉल भी लेंगे। ये इंट्रावेनसली मैनिटॉल क्यों लेंगे? क्योंकि यह जो मैनिटॉल है ना, यह एक ऑस्मोटिक एजेंट होता है, यह प्लाज्मा का जो ऑस्मोलरिटी है इसे इंक्रीज कर देगा और यह जब ऑस्मोलरिटी को इंक्रीज कर देगा तो फिल्ट्रेशन ब्लड का कम हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। जब फिल्ट्रेशन रिड्यूस हो जाएगा ना, जो एक्वस ह्यूमर का प्रोडक्शन है वह स्टॉप हो जाएगा। इसका मतलब यह क्या करता है, इस किसके साथ लेते हैं, एक्यूट कंजेस्टिव GLAUCOMA में एसिटाजोलामाइड को किसके साथ लेंगे, आईवी मैनिटोल के साथ अपन इसे लेंगे। अगर हम बात करें टॉपिकल आई ड्रॉप में, एक होता है ब्रिनजोलामाइड, एक हो जाएगा डोरजोलामाइड। याद रखना ब्रिनजोलामाइड, एक हो जाएगा डोरजोलामाइड। ब्रिनजोलामाइड और ड्रोजोलामाइड। याद रखना तरीका याद करने का तरीका कैसे है, ड्रॉप में आ गया डी आर मतलब ड्रोजोलामाइड और ब्रिनजोलामाइड। अगर साइड इफेक्ट अगर हम बात करें साइड इफेक्ट का, तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट साइड इफेक्ट है वह है एक सल्फा एलर्जी। सल्फा एलर्जी में क्या होता है, सल्फा एलर्जी जानने से पहले याद करते हैं कि यह क्या होता है कि सल्फा एलर्जी में बोन मेरो का सप्रेशन हो जाता है। जब बोन मेरो का सप्रेशन होगा तो एक एनीमिया होता है जो रेयर कंडीशन होता है, उस एनीमिया को बोलते हैं एप्लास्टिक एनीमिया, एप्लास्टिक एनीमिया। और आई में बर्निंग, आंख में आप ड्रॉप देते हो, आंख में, आंख में जलन होता है ना, यह एक सल्फा एलर्जी कॉज करता है वहाँ पे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बर्निंग सेंसेशन ऑफ आई भी कॉज करता है, ये साइड इफेक्ट है। और एक होता है पेरिस्थीसिया। पेरिस्थीसिया का मतलब होता है एबनॉर्मल सेंसेशन, अगर सेंसेशन एबनॉर्मल हो जाए उसे बोलते हैं पेरिस्थीसिया। अगर सल्फा एलर्जी होता क्या है, सल्फा एलर्जी में क्या होता है, जो सिलियरी एडिमा या इफ्यूजन का फॉर्मेशन होता है। क्यों होता है? क्योंकि जो सिलियरी ब्लड वेसल्स था, इस सिलियरी ब्लड वेसल से लिक्विड का लीकेज होगा। जब लीकेज होगा तो ब्लड कलेक्ट हो जाएगा सिलियरी प्रोसेस में। अगर यह ब्लड, ब्लड सिलियरी प्रोसेस में कलेक्ट हुआ तो सिलियरी एडेमा बना लेगा, और जब सिलियरी एडेमा बनेगा तो जो सिलियरी प्रोसेस है उसका थिकनेस बढ़ते जाएगा। जब थिकनेस बढ़ती जाएगा ना तो जो आइरिस है ना, आइरिस को फॉरवर्ड को क्या करेगा, पुश करेगा, फॉरवर्ड पुश करेगा। जब आइरिस फॉरवर्ड पुश होगा तो इरिडियोकॉर्नियल एंगल क्लोज कर देता है ट्रेबिकुलर आउटफ्लो को, क्लोजेस। इरिडियोकॉर्नियल क्या हो जाएगा, क्लोजेस होगा, और तो ट्रेबिकुलर आउटफ्लो को क्लोज कर देगा इरिडियोकॉर्नियल एंगल, तो क्या हो जाएगा, तो वहां पे आपको हो जाएगा सेकेंडरी एंगल क्लोजर glaucoma. याद रखना, कब अगर सिलियरी प्रोसेस का थिकनेस बढ़ा तो यह आइरिस फॉरवर्ड पुश करेगा, इरिडोकॉर्नियल एंगल क्लोज हो जाएगा, ट्रेबिकुलर आउटफ्लो क्लोज हो जाएगा। इसका मतलब उसे क्या बोलेंगे, सेकेंडरी एंगल क्लोजर glaucoma बोलेंगे। और इससे इसका ट्रीटमेंट करने के लिए अपन देंगे कॉर्टिकोस्टेरॉइड देते हैं। क्या देते हैं अपन, कॉर्टिकोस्टेरॉइड देंगे। जो एक छोटा सा पॉइंट बचा हुआ कि यहाँ से क्वेश्चन अराइज हो सकता है कि कौन सा ड्रग्स है जो एंटी एपिलेप्टिक भी है और सेकेंडरी एंगल क्लोजर glaucoma भी कॉज करता है, उसका एग्जाम्पल कौन कौन दो ड्रग्स है, कौन कौन है, एक टोपिरामाइड, टोपिरामेट, कौन, T O P I R A M A T E, topiramate, एक हो जाएगा जोनिसामाइड। क्या हो जाएगा, जोनिसामाइड। याद रखना टोपिरामेट और जोनिसामाइड, टोपिरामेट और जोनिसामाइड। एक चीज याद रखना, एक न्यूली डिस्कवर्ड ड्रग्स है उसे क्या बोलते हैं, नेटारस्यूडिल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नेटारस्यूडिल बोलते हैं। ये क्या करते हैं नेटारस्यूडिल, ये रॉक काइनेज इनहिबिटर होता है पहला बात, और दूसरा यह ट्रेबिकुलर आउटफ्लो को इंक्रीज कर देता है, दूसरा इंपॉर्टेंट। और यह क्या करता है, इसको तो दिया जाता है एक लेटेनोप्रोस्ट के साथ दिया जाता है। यह हमारा था कंप्लीटली glaucoma चैप्टर जो कंप्लीट हो गया। Thank you so much watching के लिए, thank you so much for watching. आपने, आप लाइक करो इस चैनल को अगर आपको यह वीडियो का अच्छा लगे, आपको समझ में आए तो आप इस चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो please. Thank you so much.